प्रधान मंत्री उज्वला योजना की 100 से भी ज्यादा लाभारतियों के लिए मंगलवार का दिन बेहत खास रहा। इस मुलाकात के दोरान इन लाभारतियों ने बताया कि कैसे उज्वला योजना से इन्हें LPG कनेक्शन मिला और इसके बाद इन महिलाओं को बहतर जीवनस्तर मिल रहा है जिसकी वज़े से जिन्दगी में एक सकारात्मक बदलाब आया है पूरे भारत की जिन्दगी बदल दिया एक नया भारत बना दिया जो सोचे नहीं थे वो तो करके दिखा दिया हम बहुत खुसे से अभार मानते हैं मोदी जी का बहुत बदलाब हो गया है मेरा मेरे बच्ची सोब बहुत बुखले चल जाता था स्कूल बे ऐसे अब उठते हैं सुबे ने उठके बना के नास्ता दे देते हैं जंदगी बोत कराब था धुआ से खराफ होता था खानावना बनाने बहुत दिक्कत पढ़ाई ने कर पाती थी अब जोबाले जदने के बाद पढ़ाई अच्छा होती है टाइम भी मिलता है कुछ घर का काम ममी पापा सब को देख लेते हैं अच्छा लगा मान ये परधान मंतरी हम लोग को सेवा कि उजवाला गया इसमें लगा है पहले सरम पहले लकड़ी तोडने जाते थे काफी समय लग जाता था मलब टाइम नहीं हो पाता था घर आते बच्छे को भूग भी लग जाती ती टिपन भी पैक नहीं हो पाते थे अब लकड़ी नी हो तो खाना कैसे बनाएंगे पर जो भी था उसमें मलब ये उजवा की प्रधान मंत्री नरेनर मोदी ने उजवला योजना के साथ-साथ इन महिलाओं को बताया कि सरकार की सौभागे योजना से जल्द हर घर को बिजली मोहिया होगी प्रधान मंत्री नरेन रिमोदी ने इस बात को भी पुर्जोर तरीके से बताया कि कहीं भी बेटों और बेटियों में भेदभाव ना हो साथ ही प्रधान मंत्री नरेन रिमोधी ने नए भारत के निर्माण के लिए स्वच्छता पर जोर देने की बात कही गौर तलब है कि स्वच्छता पर बल देने से स्वच्छ भारत के निर्माण में भी मदद मिलेगी ठीक उसी तरह जैसे उजवला योजना के बाद अब देश की महिलाओं को गैस की चूले में खाना बढ़ाने की वज़े से अपने स्वास्ट से समझोता नहीं करना पड़ रहा है गौर तरह है कि उजवला योजना के तहट करोडों महिलाओं की जिंदगी में बदलाव आया है अब तक उजवला योजना के अंतरगत तीन करोड से भी ज्यादा गैस के नई कनेक्शन बाटे जा चुके हैं जाहिर तौर पर पड़ान मंतरी उजवला योजना से इन महिलाओं की जिंदगी में तो बदलाव आया ही है लेकिन इस योजना से नई भारत के सपने को साकार करने में भी मदद मिल रही है दूरो रिपोर्ट डीडी निउस